हलो दोस्तो नमस्कार मैं राज मेरा आप सभी का सवाक्त करता हूं दोस्तो आज इस वीडियो में आपको बताऊँगा किस तरह से आप में Instagram ID के नमर है वो निकाल सकते हैं अगर आप अपने फ्रेंड की Instagram ID के नमर निकालना चाते हैं या फिर आपको कोई भी आपका friend है वो fake ID से आपको message कर रहा है और आप पता करना चाहते हैं कि यह किसी नम्मर से बनी हुई है वो आप पता कर सकते हैं दोस्तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने phone में play store को open करना है उसके बाद में search bar click करना है सर्च बार पिकलिक करने के बाद में आपको यहां पे सर्च करना है इंस्टागाम सर्च करने के बाद में सबसे पहले आपको अपनी फोन में इंस्टागाम को अपडेट करना है अपडेट करके रखा है तो आपको डारेक्ट ओपन पिकलिक करना है उसके बाद में आपको search का एकन है इस पे click करना है search का एकन पे click करने के बाद में यहाँ पे उस friend को search करना है जिस friend का आप number निकालना चाते हैं तो दोस्तो यहाँ पे हम सुनील कुमार के जो number है वो निकालना चाते हैं यह हमारा friend है इसके हम number देखना चाते हैं तो किस तरह से देख सकते हैं इसके लिए आपको इसकी प्रोफाल को ओपन कर लेना है तो दोस्तो आपको बता दूं कि आपके फ्रेंड की प्रोफाल लोक हो या फिर पब्लिक हो यानि कि प्राइविट हो या फिर पब्लिक हो आप दोनों के नमर हो निकाल सकते हैं तो दोस्त इसको आपको copy कर लेना है, copy करने के बाद में अब आपको यहां से back करना है, back करने के बाद में अब आपको अपने phone के home page पे आजाना है, home page पे आने के बाद में अब आपको अपने phone में chrome application को open कर लेना है, आप यहां पे google भी open कर सकते हैं, कोई सबी browser है google का वो open कर सकते हैं, उस है अब आपको इसका जो यूजर नेम उसको आपको यहां पर कोपी करना है तो दोस्तों आपको बता दूं कि सिर्फ आपको इसका यूजर नेम ही कोपी करना है आप चाहें तो उसको याद करके Instagram को Open करना सुछ के बाद में अब आपको आपका जो प्रोफ़ाल एस पर क्लिक करना प्रोफ़ाल पर बिए जिस तरोपिल पर से सामने का ईप crate करना अपको आपको कको यह ओ STEPHAN अप्र देख्वाद में आपको login into exist account का option इस पे click करना है जैसे आप इस पे click कर देते हैं उसके बाद में आपके सामने दो option देखने को मिलते हैं यहाँ पे आपको switch account का option इस पे click कर देते हैं उसके बाद में आपके सामने दो option देखने को मिलता है यहाँ पे username और password का option मिलता है तो दोस्तों आपको बता दूँ कि यहां पे black screen हो चुकी है उससे पहले आपको बता दूँ कि इसमें आपको क्या करना है इसमें आपको नीचे देखने को मिलेगा get help login इसमें आपको klik करना है get help login पे जिसी क्लिक करेंगे उसके बाद में आपके सामने find your account का option है वो देखने को मिलेगा उसके बाद में आपको यहां पे आपने जो username को पी किया था उसको आपको Metroland करना है username paste करते ही आपको यहां पे next कQUEॉपसिन है उनेबल हो जाएगा तो आपको next का अपसिन इसके क्लिक करना है next के option पे जैसे क्लिक कर देते हैं तो उसके बाद में आप यहाँ से पता कर सकते हैं यह नमर किसके हैं तो दोस्तो देख सकते हैं लास्ट के जो दो डिजट है वो यहां पर शो हो रहे हैं आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि यह नमर हो किसके हैं तो दोस्तो यह तरीका था फर्स तरीका जिससे कि आप जान सकते हैं टेक्स मेसेज कर सकते हैं डारेक्ट उसको कोल भी कर सकते हैं इसके लिए आपको यहां से बैक करना है बैक करने के बाद में मैं आपको एक मेरे दूसरी आइडिया ओपन करके दिखा देता हूं उसमें आपको यह सेटिंग करना होगा सेटिंग करने के बाद में आप आसानिय से उसको call कर सकते हैं डारेक्ट और message भी कर सकते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं यहां पे हमने अपनी जो दूसरी idea उसको open कर लिया है उसके बाद में आपको उपनी profile पे click करना है profile पे जैसे click करेंगे उसके बाद में अब आपको यहां पे अपने account को professional mode पे जैसे click करेंगे उसके बाद में आपको परोफेशनल अकाउंट में किस तरह सकते हैं उसके बाद में आप डारेक्ट उसको उसके नमर निकाल सकते हैं आपको लाइप रूप के साथ दिखाने वाला हूं तो दोस्तों आपको यहां पे find out करना है account type में tools का उसको आपको य सकते हैं account type and tools का option है वो हमें मिल चुका है इस पर आपको क्लिक करना है जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद में आपको स्वेस्ट प्रोफेशनल अकाउंट का फस्ट में देखने को मिलेगा इस पर क्लिक करना है इसके बाद में आपको क्लिक करते जाना है उसके बाद में आपके सामने दो देखने को मिल जाते हैं अगर आपको बिजनस है तो आप scientific करना इसके बाद में आपको कैंटिवर का उपसन मिलता है इस दे खंड कर रिक करना है उसके बाद में आपको यह यहाँ पर देखने को मिलेगा contact option इस पर आपको क्लिक करना है contact option पर जैसे टिक करेंगे उसके बाद में आप यहाँ पर अपने business mail एड़ कर सकते हैं अपने mobile नमर एड़ कर सकते हैं और आप यहाँ पर audio को भी set कर सकते हैं call के थूँ उसके बाद में यहाँ पर आपना जो नमर नमर एड़ करने के बाद में आपको उपर देखने को मिलेगा right side में right का इकन इस पर क्लिक करना है right के आइकन पर जैसे कलिक कर देते हैं उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह गंटर पर देखने को मिल जाएगा नीचे आपको देखने को मिलेगा display contact info इसको आपको पर आपको right का इकन इस पर जैसे क्लिक करने के बाद में आपको यहां से बेक करने के बाद में अब आप किसी भी फ्रेंड का जो नमबर हो निकाल सकते हैं तो दॉस्तों इसके लिए आपको क्या करना है अब आपको मैं जो मेरी personal ID उसको आपको open करके दिखा देता हूं इसक उसकी profile उसको आपको open कर लेना है चलिए मकर दिखा देता हूं यहां पर हमारी ऐडिया इसको हम open करते हैं उपन करने के बाद में अब आप यहां पर देख सकते हैं follow का option आ रहा है message का email address दे रखा है तो आप email भी कर सकते हैं अगर आप text पर क्लिक करते हैं तो social media के जो option है वो आपको देखने को मिल जाते हैं अगर आप call पर क्लिक करते हैं तो direct आपका नमर यहां पर call पर लग जाता है तो दोस्तो इस तरह से आप अपने किसी भी friend के जो नमर है वो Instagram से निकाल सकते हैं तो दोस्तो आपको बता दूं कि इसके अलावा कोई भी ऐसा तरीका नहीं है जिससे कि आप इंस्टागाम ID के mobile नमर हो निकाल सकते हैं तो दोस्तो आज की वीडियो में बसते नहीं मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार